नमस्कार दोस्तों, मैं इंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल टेक एंड टारगेट पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी को एक इंटर्नशिप एज वेल एज एक जॉब अपॉर्चुनिटी का अपडेट देने वाला हूं। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इन दोनों अपॉर्चुनिटीज में अप्लाई भी जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो मेक श्योर आप उसको भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां भी हम डिफरेंट डिफरेंट जॉब्स का अपडेट देते रहते हैं। उसका लिंक भी दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों जो आज की पहली अपॉर्चुनिटी है वो है दोस्तों सोनी की तरफ से डेटा साइंस इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी। यहाँ दोस्तों सोनी रिसर्च इंडिया की तरफ से आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है। लोकेशन दोस्तों बॉम्बे एंड बैंगलोर आपको मिलने वाली है। बात करते हैं दोस्तों इंटर्नशिप में कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। अगर दोस्तों आप 2023, 2022 या फिर 2021 बैच के हो तो दोस्तों मेक श्योर आप इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। बात करते हैं दोस्तों ये इंटर्नशिप कैसे होने वाली है। तो दोस्तों ये रिमोट इंटर्नशिप है। दोस्तों ये इंटर्नशिप का जो ड्यूरेशन है वो दोस्तों थ्री से सिक्स मंथ तक का रहेगा। टाइम ड्यूरेशन दोस्तों इन्होंने मेंशन कर रखा है। फुल टाइम अपॉर्चुनिटी मिलेगी। दोस्तों आपने बैचलर, मास्टर और पीएचडी डिग्री की हो from computer science background. Bachelor में दोस्तों BE, BTech, BCA, BSc भी एलिजिबल होने वाले हैं। मास्टर्स की बात करता हूं तो दोस्तों ME, MTech, MCA, MSc वाले एलिजिबल होने वाले हैं। मस्ट हैव स्किल्स में दोस्तों आपकी पाइथन में प्रोग्रामिंग अच्छी होनी चाहिए। स्टैटिस्टिक्स की दोस्तों आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। Strong SQL theoretical knowledge and ML के basics, that is machine learning के बेसिक्स आपके क्लियर होने चाहिए। दोस्तों यहाँ आपसे ये लोग एक्सपर्टीज नहीं मांग रहे हैं, अगर आपके बेसिक्स क्लियर हैं तो मेक श्योर इसमें जरूर अप्लाई करिएगा, क्योंकि कोई भी परसेंटेज क्राइटेरिया दोस्तों यहाँ नहीं होने वाला। प्रेफर्ड क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो दोस्तों advance machine learning concepts preferred है दोस्तों, मैंडेटरी नहीं दे रखा, तो मेक श्योर एक बार इसको रीड कर लीजिएगा। A W S, A W S और any other cloud service knowledge है तो दोस्तों आपको एडवांटेज मिलेगा। बट हाँ, अगर आपके पास दोस्तों ये चारों चीजें आपको आती हैं तो दोस्तों बहुत चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन हो सकता है। ये इंटर्नशिप दोस्तों आपकी होने वाली है पेड इंटर्नशिप, जिसमें दोस्तों आपका 15 के से 20 के तक का स्टाइपेंड मिलेगा। और दोस्तों अगर आप इंटर्नशिप में अच्छा परफॉर्म करते हो तो दोस्तों देयर आर चांसेस कि आपको पीपीओ भी मिल जाए, that is pre placement offer. तो मेक श्योर इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। इसका लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सेकंड अपॉर्चुनिटी है दोस्तों जॉब अपॉर्चुनिटी। ये दोस्तों मोबिलियम कंपनी की तरफ से पोस्ट की गई है। जावा रोल के लिए दोस्तों हायरिंग होने वाली है। We are hiring for our Bangalore office for Java freshers at Mobileum.
अगर दोस्तों मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करता हूं तो दोस्तों bachelor degree in computers, IS, IT, telecommunications and E and E engineering, E and C और इक्विवेलेंट विथ मिनिमम 80 परसेंटेज एग्रीगेट। हाँ दोस्तों, यहाँ परसेंटेज क्राइटेरिया थोड़ा हाई है, बट दोस्तों पैकेज भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा क्योंकि दोस्तों ये Mobileum कंपनी काफ़ी अच्छी है। बाकी दोस्तों 2020, 2021, 2022 बैच की हायरिंग होने वाली है। बाकी मैं दोस्तों आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज बता देता हूं, उसके बाद बताऊंगा कि कैसे आप सभी को इसके लिए अप्लाई करना है। अगर दोस्तों आपको Java data structure design patterns की अच्छी खासी नॉलेज है, मेक श्योर इसमें ज़रूर अप्लाई करिएगा। लिनक्स के, स्क्रिप्टिंग के, डेवॉप्स के, एसक्यूएल के बेसिक कॉन्सेप्ट्स आते हैं और साथ ही साथ दोस्तों आपकी problem solving skills, that is दोस्तों डेटा स्ट्रक्चर स्किल्स अच्छी हैं, तो मेक श्योर इसमें अप्लाई जरूर कीजिएगा। लोकेशन दोस्तों बैंगलोर है, हाइब्रिड मॉडल दोस्तों ये लोग फॉलो कर रहे हैं। और दोस्तों अगर आप इंटरेस्टेड हो तो दोस्तों आप ये वाली आईडी पर अपना रिज्यूमे मेल कर सकते हो। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है, जल्दी से जल्दी अपना रिज्यूमे, अपडेटेड रिज्यूमे इनको मेल कर दीजिएगा, क्योंकि Mobileum कंपनी की साइड से काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है। और जितना हो सके दोस्तों इस Video को शेयर भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसके लिए अप्लाई कर सके और उनको इस अच्छी अपॉर्चुनिटी का पता लग जाए। साथ ही साथ दोस्तों हमने हमारे चैनल पर ऑलरेडी बहुत सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ का अपडेट दे रखा है, मेक श्योर आप उन सभी में भी जरूर अप्लाई करिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूँ अपनी नई Video में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों।